नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bhartiya Knowledge Point में। तो दोस्तों एक बहुत बड़ी खबर आ रही है और ये खबर सीधा-सीधा भारत को लेकर है और ये खबर ऐसी है कि जो भारत को इंटरनेशनल मार्केट में एक रिकॉग्नाइज करेगी, एक बहुत बड़ा लेवल देने वाली है भारत को। पहले के टाइम में दोस्तों क्या होता था, भारत सिर्फ डिफेंस के मामले में एक्सपोर्ट नहीं इंपोर्ट करता था, सिर्फ और सिर्फ सामान खरीदता था या फिर हथियार खरीदता था, यहाँ तक कि रॉकेट भी खरीदता था पहले के टाइम में। लेकिन अब ये सब हट चुका है, अब ये सब पूरी तरह खत्म हो चुका है। अब भारत एक नया भारत है और वो अब सामान को एक्सपोर्ट करता है, अपने डिफेंस आइटम्स को एक्सपोर्ट करता है, बड़े-बड़े मिसाइल्स को, गन्स को, यहाँ तक कि बांग्लादेश को भी हमने पनडुब्बी एक्सपोर्ट किया। और इसी मामले में अब एक नया मोड़ आ रहा है, बहुत बड़ा देश हमसे एक बहुत बड़ी मिसाइल खरीदने जा रहा है और इसके बहुत सारे मायने हैं। मैं सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में, लेकिन आप उससे पहले अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है दोस्तों प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर दिया और वीडियो को लाइक कर दिए, क्योंकि दोस्तों देखो मैं बहुत मेहनत से वीडियो लाता हूँ, कहीं से छाप के नहीं लाता। बहुत जल्दी हम बहुत आगे निकलने वाले हैं दोस्तों, प्लीज लाइक करो यार, मोटिवेशन मिलती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों हुआ यूं कि Brazil ने भारत से ये कहा है कि उसको bramhos NG, जो कि नेक्स्ट जनरेशन मिसाइल है, bramhos का नेक्स्ट वर्जन है, वो चाहिए, यानी कि उसने इंटरेस्ट दिखाया है। तो दोस्तों यहाँ पे बात मैं आपको बता दूं, भारत यही मिसाइल फिलीपींस, वियतनाम को देना चाह रहा है और दे भी रहा है, यानी कि 2021 में हम वियतनाम के साथ शायद ये डील साइन कर लें, अगर यही जो सिनेरियो अभी चल रहा है उसी के हिसाब से चलता रहा। लेकिन हम लोग इसको Brazil के साथ अगर शेयर करते हैं तो ये बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि वो बहुत बड़ा डिफेंस का इंपोर्टर है, वो बहुत ज्यादा सामान खरीदता है। और आपको बता दूं जो अमेरिकन कॉन्टिनेंट है, जिसके अंदर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका आता है, जिसके अंदर Brazil आता है, जिसके अंदर और सारे देश, चिले और ये सब सारी देशें आते हैं, वहां पे Brazil दूसरा सबसे ताकतवर देश है अमेरिका के बाद उस पूरे कॉन्टिनेंट में। तो दोस्तों हम दूसरे सबसे बड़े ताकतवर देश को अपनी मिसाइल देने जा रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ, वो भी मिसाइलों का बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है, लेकिन भारत जैसी मिसाइल उसके पास भी नहीं है, इसलिए वो उसको मंगा रहा है, क्योंकि उसको पता है कि उसके पास जो ग्रिपेन फाइटर प्लेन है उसके लिए सबसे बेस्ट अगर कोई मिसाइल है तो वो सिर्फ bramhos NG है। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि हम क्या Brazil पर भरोसा कर सकते हैं? तो देखो बात ये हुआ कि 2009 में पाकिस्तान ने Brazil से एक मिसाइल मांगी थी, जो कि एक ऐसी मिसाइल थी जो कि दूर से एंटी रेडिएशन वाली मिसाइल कहा जाता है इसको, वो दूर से किसी मिसाइल को देख के उसको बर्बाद कर सकती है। तो दोस्तों हम लोगों ने बहुत रिक्वेस्ट की Brazil से कि आप इसको मत दो, मत दो पाकिस्तान को, लेकिन फिर भी उसने वो मिसाइल पाकिस्तान को दी। लेकिन आज के टाइम में भारत और Brazil के रिलेशन बहुत बदल चुके हैं। अब भारत और Brazil दोनों ब्रिक्स के अंदर आते हैं। तो दोस्तों अब हमारे बीच में बहुत अच्छा ट्रेड होता है। और यही नहीं, पिछली बार 26 जनवरी को Brazil के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो India आए थे। दोस्तों इसके बाद से भारत और Brazil के रिलेशन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हुए हैं। दोस्तों इसका बहुत ज़्यादा फायदा होगा India को काफ़ी सारे एस्पेक्ट में। हमारा डिफेंस जो एक्सपोर्ट है वो बढ़ेगा। अगर इसको बहुत सारे देश खरीदते हैं तब सबको लगेगा कि भारत भी एक अच्छा एक्सपोर्टर है, तो भारत से और लोग खरीदने आएंगे। अगर इस मिसाइल को लोग यूज़ करते हैं तब खुदा ना खास्ता कहीं ऐसी जगह हो जाए जहाँ पे वॉर हो और वहाँ पे हम लोग को ये मिसाइल यूज़ करना पड़ा, तो दोस्तों इससे इसकी रिलायबिलिटी पता चलेगी और अगर ये रिलायबल हुआ जो वॉर टेस्टेड अगर कोई मिसाइल हो जाता है या फिर कोई भी इक्विपमेंट हो जाता है जो वॉर टेस्टेड हो जाता है, तब तो दोस्तों इसके पीछे ऐसे लोग पड़ते हैं खरीदने के लिए कि पूछो मत। अगर इसको कहीं पे यूज़ किया गया और इसने अपना काम पूरे एक्यूरेसी से कर दिया तो दोस्तों ये तो फिर भारत के लिए चांदी हो जाएगी। इतने ज़्यादा लोग भारत से ये मिसाइल खरीदेंगे। दोस्तों इसके लिए फ़ायदा ये है कि अगर Brazil ने एक बार इसको खरीद लिया तो आगे भी वो इसका एक बार और ऑर्डर दे सकता है। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी खबर है आज की। दोस्तों ये था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, यार जितना हो सके प्लीज़ शेयर करो यार, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है अगर आप चैनल सब्सक्राइब करते हो और वीडियो को लाइक करते हो। तो जय हिंद, मैं मिलूंगा आपसे वीडियो में। जय हिंद।